हेलो दोस्तों, मैं हुज़ैफ़ा, आप देख रहे हैं एच आर के स्टडी। इस वीडियो में दो हज़ार उन्नीस के जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के जो क्वेश्चन है वो अपलोड करने जा रहा हूं। तो आप ये इन्फॉर्मेशन देनी है कि आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ पे डिस्क्रिप्शन जो वीडियो के नीचे होता है, वीडियो के नीचे आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, उसमें आप दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन पेपर वहाँ से आप P D F question paper download कर सकते हैं। इसके अलावा आप बता दूं कि आपको आंसर की के साथ वहां पे क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, आप आंसर की भी डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन आंसर की जो है वो पूरे सब्जेक्ट की है, इस वजह से आपको तलाश करने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। इस वजह से आपको मैं ये बता दूं कि आपको आंसर की कैसे चेक करनी है। आप जाइएगा अपने सब्जेक्ट के हिसाब से जो कोड है पी डी एफ में आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर वो आ जाएगा। आप कोड सर्च करना होगा, आपको कोड सर्च करते ही आपके आंसर की आ जाएगी। हर क्वेश्चन का एक टेन डिजिट का नंबर है, उसकी रैंकिंग दी गई है और उसके बाद जो चार ऑप्शन है उनको भी वहाँ पे टेन डिजिट नंबर दिया है। तो आपको उसको सर्च करना थोड़ा सा मुश्किल है। आप अगर ये वीडियो देख लेते हैं तो आपके लिए वो आसानी हो जाएगी और आप उस हिसाब से आप अपने क्वेश्चन और आंसर की चेक कर सकते हैं। तो आप आगे देखिए, आगे बताया गया है कि किस तरह से आपको आंसर की चेक करनी है। आंसर की चेक करने के लिए आपको सिर्फ इस पर क्वेश्चन के जो नंबर है इस पर ध्यान नहीं देना, आपको देना है क्वेश्चन I D का जो ये नंबर है टेन डिजिट नंबर, इस पर ध्यान देना है क्योंकि यही आपको आंसर की में मिलेगा। और ये देखिए, ये जो आपके ऑप्शन है कि इनमें से कौन सा सही होगा, तो ये भी आपके काम नहीं आने वाला है, आपके काम आने वाला है ये आपको इन नंबर पे ध्यान देना है क्योंकि सबको एक नंबर दे दिया गया है, एक टेन डिजिट का नंबर सबको, ताकि आप रिकॉग्नाइज कर सकें, क्योंकि थोड़ा सा टिपिकल है, आप इसको समझना आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो ये ध्यान दीजिएगा, आपके जो आंसर की है उसमें एक साइड में ये वाला नंबर होगा, जो कि आपको एक साइड में नंबर होगा, हर क्वेश्चन का I D number होगा एक साइड में, और दूसरे साइड में ये करेक्ट जो आंसर होंगे इन चारों में से कोई एक होगा। तो इस तरह से आप अंदाजा समझ पाएंगे कि इसका राइट आंसर कौन है। को ये टेन डिजिट यहाँ पे होगा और उसके बाद इन चारों में से कोई एक राइट आंसर होगा। तो ये क्लियरली एक चीज़ आपको जो ध्यान देना है वो बिल्कुल ध्यान देना है। अब आइए आपको थोड़ा सा ये बता दें कि आंसर के में ले चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि किस तरह से आप इसको ढूंढ पाएंगे। एक चीज़ मैं ये बता दूं कि ये जो जैसे जिस भी सब्जेक्ट का होता है तो ये सारा लगभग कुछ जो डिजिट होंगे ना वो आपको one two eight two zero six यहाँ पे तो क्लियर होंगे, लेकिन ये जो चार हैं ये चेंज होते हैं, आपको इससे ही ध्यान देना है क्योंकि ये जो छः होते हैं ये सब में कॉमन होते हैं। तो आइए अब आंसर की में चलते हैं, वहाँ पर देखते हैं कि किस तरह से आप इनको ध्यान दें। तो यहाँ पर देखिए वन टू एट टू, अब मैं यहाँ पे दिखाऊं कि वो जो क्वेश्चन नंबर था वो कहाँ पे मिलेगा। इससे आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपका ये क्वेश्चन वन है, क्वेश्चन टू है, क्वेश्चन थ्री है, तो आपको नंबर पे ध्यान देना है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे देखिए one two one two eight two zero six one two six zero, ये आपको सर्च करना है कि कहाँ पे है। तो ये आपको देखिए one two two one two eight two zero six one two six one two six one one two six zero one two five, ये फर्स्ट का जो है ये आपका हर क्वेश्चन में सेम होगा और ये चारों चेंज होंगे क्योंकि इसी से आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका आंसर हम इस तरह से तलाश कर सकते हैं कि यहाँ पे देखिए वन टू सिक्स जीरो, अब इनमें से देखेंगे वन टू सिक्स जीरो कौन है, तो वन टू सिक्स जीरो ये वाला है, मतलब कि आपका जो सेकंड नंबर है क्वेश्चन, वो सेकंड क्वेश्चन नंबर है वो आपका यही है जिसकी आपको तलाश है। अब ये देखना है कि उन चारों में से ये कौन सा है, ए है, बी है, सी है, डी है, तो वो उसके लिए फिर आपको आंसर की में जाना पड़ेगा, क्वेश्चन में जाना पड़ेगा और आप वहाँ से अंदाज़ा लगा पाएंगे कि कहाँ पे है। तो ये देखिए अब इसके सामने जो लिखा है one two eight two zero six five double zero seven, double zero seven आपको ध्यान देना। अब इनमें से आके आपको देखना है कि डबल जीरो सेवन किसमें है, यहाँ पे double zero five, double zero six, double zero seven, यानी कि इसका आंसर सही है। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा डिटेल हुआ, आप थोड़ा सा इसको देखिएगा और इस तरह से आप इसके आंसर की चेक।